हेलो दोस्तों दोस्तों मैंने अभी अभी jiocinema पर Ranneeti Balakot and Beyond नाम का नया शो देखकर कंप्लीट किया है। टोटल नौ एपिसोड इस शो में है एंड आज jiocinema ने अपने प्रीमियम प्लान्स लॉन्च कर दिए हैं एंड इसके साथ ही साथ उन्होंने कुछ फिल्में रिलीज़ करी हैं। उदाहरण के लिए अगर मैं एक नई फिल्म का नाम लूं तो वो है यारियां टू। उसके अलावा O M G two movie four K में अवेलेबल हो गई है। कुछ एक दो पुरानी मूवी और हैं जो आज रिलीज़ हुई हैं, तो आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा इस शो को देखने के लिए। मैंने एटी नाइन रुपीज़ का सब्सक्रिप्शन लिया था इसको देखने के लिए। तो भाई सबसे पहले एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि यहाँ पर जिमी शेरगिल हमको देखने को मिलते हैं जो कमाल के लगे हैं। एंड जिमी शेरगिल ही नहीं, यहाँ पर लारा दत्ता हों, आशीष विद्यार्थी हों, आशुतोष राणा हों, सभी का ही काम लगभग काफ़ी अच्छा है। सभी ने अपना अपना काफ़ी अच्छा दिया। एंड इस शो का मैंने ट्रेलर नहीं देखा था। एंड ये चौथी पांचवी बार है जब हमको पुलवामा इसी साल दो हज़ार चौबीस में चौथा महीना चल रहा चल रहा है, लेकिन हमको पांचवी बार पुलवामा किसी फिल्म में या मूवी में सीरीज में देखने को मिला है। पहली बार फाइटल थी, दूसरी बार ऑपरेशन वैलेंटाइन थी, तीसरी बार आर्टिकल थ्री सेवेंटी थी एंड रक्षक फिल्म आई थी, सीरीज आई थी मिनी टीवी पर, उसमें था। एंड अब ये है ranneeti. तो भाई इस शो में टू बी ऑनेस्ट कुछ भी नया नहीं है। पहले तो कहानी जो है मतलब रियल है, लेकिन जो भी हमको देखने को मिला वो पूरी तरह से बासी था। एंड बासी होने के अलावा पूरी तरह से ठंडा, बोरिंग सा एंड किसी भी तरह की कोई इंटेंसिटी नहीं, कोई एक्साइटमेंट नहीं, कोई वो वाले मूवमेंट नहीं कि मतलब आपको झकझोर के रख दे कि भाई पुलवामा हुआ है या फिर बदला लिया जाए तो गूज़बम्प्स आए आपको। एंड जो टोन है, जो एनवायरनमेंट है, उसमें कोई सीरियसनेस है ही नहीं। मतलब है लेकिन वो वाली चीज़ें नहीं कि आपको उस तरीके से इंगेज कर पाए कि आपको बुरा लगे कि भाई ये कुछ बुरा हो रहा है यहाँ पर। ये सब यहाँ पर चल रहा है इस शो में। एंड उसके बाद भाई तीसरे एपिसोड में जाकर वो एयर स्ट्राइक हो भी जाती है। फर्स्ट एपिसोड में शुरुआत होती है जब वो काफिला जा रहा है एंड फर्स्ट एपिसोड खत्म होते होते वो धमाका हो जाता है। एंड फर्स्ट एपिसोड था पचास मिनट का, तो पचास मिनट में वो धमाका हो पाया जबकि शुरुआत वहीं से हुई थी। फिर शो फ्लैशबैक में जाता है एंड वहाँ से होता है। सेकंड एपिसोड में जाकर वो धमाका हो जाता है। थर्ड एपिसोड में जाकर वो एयर स्ट्राइक कर देते हैं बालाकोट पर। तीसरे एपिसोड में उसके बाद बचते हैं यहाँ पर छः एपिसोड, वहाँ पर क्या होगा? यही बस वो बालाकोट के बाद जो कुछ भी होना था, जो पॉलिटिकल एजेंडा थे दुनिया भर में जो कुछ भी चल रहा था, बस वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा इस पूरे शो में, जो निहायत ही ठंडा, बोरिंग सा एंड उसमें कोई एक्साइटमेंट नहीं, कुछ भी ऐसा नहीं कि आपको देखने में मज़ा आए या आपको आगे कंटिन्यू करने का मन करे। चल रहा है पूरी तरह से ठंडी राइटिंग है, स्क्रीन प्ले का कोई पता ठिकाना नहीं है, बहुत ज़्यादा फ्लो है, पूरी तरह से ही फ्लो है, बहुत ज़्यादा लेंदी है। अंत के दो एपिसोड मुझे थोड़े इंटरेस्टिंग लगे, जैसे कि जो वो दोनों पाकिस्तान में जो दोनों एसेट थे, वो दोनों का जब राज फाश हुआ, पर्दाफाश हुआ, पता चला कि ये ये हैं, तो वो लोग भाग रहे थे। वहाँ पर एक्शन थोड़ा अच्छा था, लेकिन मैं ये सोच रहा था जो वो महिला थी, जो लड़की थी, भाई वो गोलियां चला रही थी। अब उस, मैं ये सोच रहा था कि भाई उसकी जो गन थी ए के फोर्टी सेवन हो या फिफ्टी सिक्स हो, कितने बुलेट होंगे उसमें यार। वो जिस तरीके से गोली चला दी जा रही, चला दी जा रही, चला दी जा रही, ख़त्म ही नहीं हो रही है।
एंड उसके बाद फाइनल एपिसोड में कुछ अच्छे मोमेंट्स थे इस शो में। एक डायलॉग था यार, जब मैं जिमी शेरगिल का कैरेक्टर आशुतोष राणा के कैरेक्टर से कहता है, तुम्हारे आशुतोष राणा का कैरेक्टर शुरुआत करता है, तुम्हारी एक एक हरकत का जवाब देगा पाकिस्तान, तुम हिंदुस्तानियों को तुम्हारी औकात दिखा के। उसके बाद जिमी शेरगिल कहते हैं जहाँ पर ताली मारने का मन करेगा, हमारा सचिन तेंदुलकर छक्का मारता था ना, तो तुम्हारा प्रधानमंत्री बाउंड्री से जाकर बॉल लेके आता था, इसलिए औकात की बात तुम लोगों के मुँह से अच्छी नहीं लगती। ये कुछ ऐसा डायलॉग था जिस पर आपको ताली मारने का मन करेगा, ये कमाल का था। एंड उसके बाद जब ख़त्म हुआ, जो ग्रे लिफ्ट था या जो जो भी था वहाँ पर थोड़ा ख़त्म होते होते थोड़ा अच्छा लगा, लेकिन शुरुआत में मतलब जो मेन स्टोरी है बालाकोट की या पुलवामा की, वहाँ पर इस शो में कोई फील नहीं है, कोई इमोशन नहीं है, पूरी तरह से ठंडा है, पूरी तरह से बोरिंग सा है, बहुत ज़्यादा लेंदी है, पकाऊ सा है, नया नहीं है। मतलब नया मैंने जैसा कि कहा है रियल इंसिडेंट है, लेकिन बासी हो चुका है। चौथे महीने में हम पांचवी बार ये सब देख रहे हैं, तो ये चल रहा है यहाँ पर। बाकी तो भाई सेकंड एपिसोड में कुछ मोमेंट्स थे जो थोड़े अच्छे थे, एंड उसके बाद थर्ड एपिसोड में भी सब कुछ हो चुका था, हो चुका था। कोई मतलब धमाका हुआ है बालाकोट पर, हम हिंदुस्तानियों के लिए खुशी की बात होनी चाहिए कि भाई वहाँ धमाका हुआ है, हमने बदला ले लिया है। लेकिन तीसरे एपिसोड के बाद शो जो एक बात थी भी, जो थोड़ी बहुत जो बात थी भी, तीसरे एपिसोड के बाद फिर तो पूरी तरह से बिखर जाता है, ये पूरी तरह से ही निहायत ही बोरिंग हो जाता है। कुछ भी ऐसा नहीं था, मतलब मेरा तो मन ये कर रहा था पाँचवें एपिसोड में आकर कि मैं अब इस शो को छोड़ दूँ, अपनी रात फालतू में ही मैं काली कर रहा हूँ, इस शो को पाँचवें एपिसोड में छोड़ दूँ एंड जो भी मैंने देखा है वो एक आपको टेक दे दूँ कि मैंने ये ये देखा है, ये सारी चीज़ें। एंड जो यहाँ पर एक चीज़ और है, जो पिछली जो फिल्में हमने देखी, जो जहाँ पर पुलवामा दिखाया गया है, वहाँ पर हमको ये जानने को नहीं मिला कि वो आरडीएक्स आया कहाँ से, ट्रेनिंग कैसे हुई। चलो ठीक है, ट्रेनिंग का जो भी है, लेकिन हमने, हम इंडियंस ने या हमारी गवर्नमेंट ने या हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज ने उसके लिए क्या उपाय किए हैं कि आगे चलकर ये ना हो, या इसकी जिम्मेदारी किसने ली है, या ये क्यों हुआ, इतना बड़ा डिफ़ॉल्ट किस तरीके से, इतना बड़ा नेग्लिजेंस किस तरीके से, तो वो सारी चीज़ें। एंड उसके बाद फ्यूचर के लिए हमने क्या प्लान लिए हैं, मतलब हमारे क्या कदम हमने उठाए हैं कि आगे चलकर ऐसी चीज़ें, घटनाएं, इस तरीके की घटनाएं ना हो। इन सारी चीज़ों पर कभी भी बात नहीं की गई। जितनी भी इन चारों पांचों फिल्मों में ये सारी चीज़ें कवर की गई हैं पुलवामा को, उस पर बात नहीं की गई है कभी भी। तो वो कहाँ से आया इतना आरडीएक्स, कैसे आया इंडिया में आना कैसे मुमकिन था जो इतना बड़ा धमाका हो पाया। एंड उसके बाद जब धमाका हुआ भी यहाँ पर इस शो में, तो वो मतलब बिल्कुल भी हार्ड हिटिंग नहीं था। एंड मैं, मुझे याद आ रहा है मैंने मूवी हॉल में फिल्म देखी थी थ्री आर्टिकल थ्री सेवेंटी, मैं हिल गया था उस मोमेंट को देखकर जब धमाका हुआ था वो, मतलब बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल था। इस शो में कुछ भी इम्पैक्टफुल नहीं है, कुछ भी इफेक्टिव नहीं है, जो भी है पूरी तरह से ही निहायती ठंडा सा है, निहायती फ्लू है, लेंदी है, बोरिंग सा है।
तो ये एंड हो सकता है कि आप इस शो को बीच में छोड़ दें क्योंकि नौ एपिसोड हैं। शुरुआती एपिसोड लगभग 40-50 मिनट के थे, 50 मिनट के थे शुरुआती दो तीन एपिसोड, उसके बाद इसकी एपिसोड्स की लेंथ 35-40 मिनट के आसपास हो जाती है। बड़ी बात यह है यहाँ पर कि छः मिनट के एंड क्रेडिट्स हैं यहाँ पर प्रत्येक एपिसोड में। तो ये सारी चीज़ें इस शो में हैं। बाकी तो भाई हाँ, सेकंड एपिसोड में एक सीन और था जब वो पाकिस्तान में जो अपना एसेट था, सेकंड एपिसोड के एंड में उसने किसी को मारा पत्थर से, उसका सर फोड़ दिया एंड उसके बाद वो उसको दफना रहा था। तो वो ख़त्म होते होते जो सीन था वो उसका फिल्मांकन मुझे थोड़ा अच्छा लगा। वीएफएक्स मैंने जैसा कि कहा है अच्छा कह सकते हैं, उतना अच्छा नहीं है। साउंड डिज़ाइनिंग जो है ठीक ठाक है, अच्छी कह सकते हैं स्टिल, लेकिन वीएफएक्स मुझे टॉप नॉच लगा था फाइटर मूवी का। तो ये सारी चीज़ें, ये एक बिलो एवरेज सीरीज है जिसमें कुछ भी अच्छा नहीं है एक्सेप्ट एक्टिंग। एक्टिंग लगभग सभी की ही अच्छी है। एंड जैसा कि मैंने कहा, मैंने ट्रेलर नहीं देखा था, एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा थी मुझे, तो मैंने काफ़ी एक्साइटमेंट के साथ इसको देखना शुरू किया था। लेकिन मैंने जो नाइन्टी रुपीज़ खर्च किए हैं मुझे लगता है कि वो वेस्ट गया है। एंड जब मैंने देखा क्रोम पर मैं जब लॉगिन कर रहा था, मैंने ब्रेव पर इसको परचेज लिया एंड फिर मैंने क्रोम खोला एंड क्रोम खोल कर मैं देखता हूँ, जब मैं लॉगिन कर रहा था वहाँ पर मैंने देखा कि उनतीस रुपये का एक प्लान और भी है, सेम वन डिवाइस के लिए, चार सॉरी एक डिवाइस के लिए और फोर के में और एक महीने के लिए। तो शुरुआत में तो वो प्लान दिख ही नहीं रहे थे, मोबाइल पर नौ सौ निन्यानवे का एक साल का प्लान दिख रहा था। एंड एक चीज़ मुझे और याद आई है, इस शो की डबिंग अच्छी नहीं है। ये मैंने लिखा भी था अपने Telegram चैनल पर कि डबिंग अच्छी नहीं है। डबिंग भाई मतलब कुछ कुछ जगह समझ में ही नहीं आता, जबकि मैंने ईयरफोन लगाया हुआ था उसके बावजूद डायलॉग सुनाई नहीं पड़ता। एंड उसके बाद इसका इंटरफेस जो है भाई, वो फ़ोन का एप्लीकेशन हो या वेबसाइट हो, बहुत ज़्यादा घटिया है। सबटाइटल्स इतने छोटे से आते हैं नीचे बिल्कुल ही, मतलब अगर आप कर्सर हिलाओगे भी घुमाओगे भी तो सबटाइटल नीचे रह जाते हैं, दिखाई नहीं पड़ते। तो इस पर इनको काम करना चाहिए था। एक्सपीरियंस बहुत गंदा देता है क्योंकि डबिंग अच्छी नहीं है इस शो की। कुछ कुछ जगह बैकग्राउंड स्कोर बहुत ज़्यादा लाउड हो जाता है। एंड जब यहाँ पर आशुतोष राणा का कैरेक्टर अंत में वो डायलॉग मारता है, जब ताली मारने का मन करेगा, तुम्हारी एक एक हरकत का जवाब देगा पाकिस्तान, तुम हिंदुस्तानियों को तुम्हारी औकात दिखा के कहते हैं या दिखा देंगे कहते हैं, पता ही नहीं चलता कि क्या कहा उन्होंने। तो एक्सपीरियंस गंदा दिया है इस शो ने। Just two star out of five इस शो के लिए मुझे ये कहीं से भी अच्छा नहीं लगा है। तो ये सारी चीज़ें हैं, बिलो एवरेज शो है। बाकी दस में से अगर आप लोग पूछें तो केवल फोर स्टार्स आउट ऑफ टेन इस शो के लिए। बाकी ख़त्म होते होते भी पूरी तरह से कंक्लूड नहीं हुआ है, स्टिल बाकी है ये शो। तो ये सारी चीज़ें हैं। एंड जो ख़त्म होते होते जो अंत में उन्होंने दिखाया है थोड़ा अच्छे से दिखाते, किसी भी फिल्म सीरीज में वो चीज़ें कवर नहीं की गई हैं, यहाँ पर कवर की गई हैं लेकिन अच्छे से नहीं दिखाई गया। Writing, screen play, direction, treatment, potential, drama, masala इस शो का अच्छा नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं। मुझे लगता है कि आप लोगों को ये शो स्किप कर देना चाहिए, बाकी आप लोगों की मर्जी है, एक ट्राई देना चाहिए, चाहे तो दे सकते हैं। बाकी तो मैं यही कहूँगा कि स्किप कर देना चाहिए, लेकिन फाइनल डिसीजन आपका होना चाहिए। मैं थोपना नहीं चाहता कि मेरे कहने पर आपने छोड़ दिया। तो ये है, आपने देखा है, लिख के बताना। बाकी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। And this is NiteshAnand signing off, thank you.